आज की क्लास वर्ड्स की प्रैक्टिस वाली क्लास होने वाली है, जिस क्लास में हम लोग आ, कुछ वर्ड्स को जानेंगे जो जरूरी हैं और साथ ही साथ हम लोग जानेंगे उनका यूजेज। यूजेज का मतलब होता है वाक्य में वो कैसे इस्तेमाल होते हैं, इनको जानेंगे। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि आगे जो भी क्लासेस आए आपको पता लग जाए और आप फटाफट से आके क्लास को अटेंड कर पाए। क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला है जल्दी ही, जल्दी या जल्दी ही। आप इसको सून इस्तेमाल करते हैं अंग्रेजी में। क्या इस्तेमाल करते हैं? Soon, S double O N, soon इसको पढ़ते हैं। जैसे वो जल्दी ही आ गया, ही केम सून। ये हर उस इंसिडेंस के साथ आप लगा सकते हैं, हर उस घटनाक्रम के साथ आप लगा सकते हैं जो जल्दी हो गई है, है ना, जल्दी हो गई है, जिसमें बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगा है, जल्दी हो गया है कोई काम तो सून हो गया है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कोई मूवी आने वाली होती है तो क्या लिखता है? कमिंग सून, है ना, लिखता है ना। ट्रेलर लॉन्च होता है तो क्या लिखता है? कमिंग सून, ये लिखता है, मतलब जल्दी ही वो पिक्चर आ रही है, आने वाली है। फिर है बाद में, है ना, जैसे सून पढ़ा हमने जिसका मतलब होता है जल्दी, बाद में, है ना, बाद में के लिए इस्तेमाल करते हैं लैटर। क्या इस्तेमाल करते हैं? लैटर। जैसे मैं आपको बाद में बता दूंगा, I will let you know later, I will let you know later, letter जो कह लीजिए, लेटर नहीं, एकदम एज ए लेटर, लेटर वाला, पत्र वाला लेटर नहीं, लेटर, थोड़ा सा उच्चारण में ध्यान देंगे, है ना। फिर है अब, अभी, इसी वक्त। आप इस्तेमाल करते हैं नाउ का, एन ओ डब्ल्यू नाउ। आप कभी भी अभी करंट स्थिति से रिलेटेड अगर बात करना चाह रहे हैं, उसके बारे में कुछ बोलना चाह रहे हैं, तो नाउ शब्द से बेटर आपको वर्ड नहीं मिलेगा। नाउ का इस्तेमाल आपको करना है। जैसे मुझे अब जाना होगा या अब मुझे जाना होगा, I have to go now, I have to, I will have to go now, ठीक है। यहां पर विल हैव टू अगर लग जाएगा तो ये क्या बन जाएगा? विल हैव टू, मुझे जाना, मुझे अब जाना होगा, I will have to go now. Future future वाला वाक्य है, गा गे गी लगा हुआ है तो विल ऐड करना जरूरी है। फिर है अभी तक, अब तक, इस्तेमाल करेंगे शब्द येट का। किसका इस्तेमाल करेंगे? Y E T, yet word का यूज करेंगे और ये उस चीज के लिए यूज होता है जो अभी तक नहीं हुआ, है ना, जो अभी तक चीज नहीं हुई है। जैसे आपने अभी तक पेमेंट नहीं किया, आपने अभी तक भुगतान नहीं किया है, you have not paid yet, you have not paid yet. Clear हो गई बात? देखो फिर है क्या, शीघ्र, जल्दी या वक्त से पहले, है ना, वक्त से पहले तो इस्तेमाल होता है अर्ली का, ठीक है। अब समझो अर्ली कहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना।
अर्ली आप उस वाक्य में इस्तेमाल करते हैं जिसके मान लो कोई एक टाइम फिक्स है, ठीक है। जैसे मान लो आप सुबह स्कूल जाते हो या कॉलेज जाते हो या आप अपने जॉब पे जाते हो सुबह और वापस आते हो शाम को पांच बजे, ठीक है। तो आपके घर वालों को पता है कि भैया ये पांच बजे तो आ जाएगा या आ जाएगी, है ना। लेकिन आप क्या, आपने क्या किया, आप उस दिन चार बजे आ गए, तो आप जल्दी आ गए, राइट, आप जल्दी आ गए। तो क्या यहाँ पर सून का इस्तेमाल कर सकते हैं? जवाब है नहीं, क्योंकि यहाँ पर टाइम हमारा फिक्स था, पांच बजे आना था, लेकिन हम जल्दी आ गए, चार बजे आ गए, तो यहाँ पर अर्ली वर्ड यूज होगा, ठीक है। जैसे वह सुबह घर से वक्त से पहले निकल गया, है ना। जैसे दस बजे ऑफिस जाना था, आज मीटिंग है इंपॉर्टेंट, तो भाई अपन नौ बजे ही निकल गए घर से, तो आप घर से जल्दी निकल गए। कब जल्दी निकल गए? जब कि आपके निकलने का समय डेली का फिक्स है, आप उस पर्टिकुलर समय से जल्दी निकल गए, तो अर्ली का यूज कर लेंगे, है ना। He left home early in the morning. फिर है तो, इस्तेमाल होता है शब्द देन का, T H E N then. तो तुम क्या करोगे, what will you do then. ये कोई चीज जो होने वाली है उसके बाद आप क्या, उसका रिजल्ट में आप क्या बोलने वाले हो या क्या करने वाले हो, वैसी सिचुएशन के लिए देन का यूज करते हैं। फिर है वहां, T H E R E there, वहां इसका मतलब होता है ये लोकेशन के बारे में बात करता है, जगह के बारे में बात करता है, प्लेस के बारे में बात करता है, ठीक है। जैसे हम लोग वहां जाएंगे, वी विल गो देयर। अब ये वहां कौन सी जगह है? कोई जगह होगी ना, कोई जगह ही होगी, किसी हालात में तो नहीं चले जाएंगे ना, आप जगह पे जाओगे। हम मार्केट जाएंगे, हम गोवा जाएंगे, हम कहीं घूमने जाएंगे, है ना। तो वी विल, हम पार्टी में जाएंगे, तो क्या कहते हैं कि अरे हाँ हम लोग जाएंगे वहां, है ना। तो we will go there. Location की बात हो तो देयर का इस्तेमाल करें। फिर है यहाँ, जिसका मतलब होता है हियर, ये भी जगह के बारे में बात करता है, तो फिर देयर इस्तेमाल करें मैम कि हेयर इस्तेमाल करें। तो जब आप अपनी नजदीकी बात कर रहे हो, जैसे आप जहां पर हो खड़े हुए बैठे हुए, आप जहां पर हो उसके नियर बाई में अगर कोई जगह है, उसके नजदीक में कोई जगह है, तो आपके नजदीक है, आपसे नजदीक है वो जगह, तो हेयर का इस्तेमाल करें। थोड़ी दूर है तो देयर का इस्तेमाल करें, ठीक है। जैसे वे लोग यहाँ आएंगे, दे विल कम हियर. मान लो आपके घर पे मेहमान आने वाले हैं, तो आप क्या बोलोगे कि मेहमान यहाँ आएंगे, आप जहां पर हो वहां आएंगे, तो हियर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। फिर है दूर, जिसके लिए इस्तेमाल होता है शब्द फार का, एफ ए आर फार। जैसे ये बहुत दूर है, इट इज टू फार। देखो टू हमने इसलिए लगाया क्योंकि हम जोर डालना चाहते थे इस बात पर कि वो जगह दूर है, है ना। तो सिर्फ दूर अगर कहना होता तो इट इज फार, लेकिन हम जोर डाल के कहना चाह रहे कि अरे बहुत दूर है, है ना, तो इट इज टू फार का इस्तेमाल हमने किया। फिर पास या पास में इस्तेमाल करते हैं नियर का, किसका यूज करते हैं, नियर का, ठीक है। जैसे वो पास ही रहता है, he lives near, he lives near.
पीछे या वापस इस्तेमाल करते हैं शब्द बैक का, बीएससी के बैक। अपनी जगह पर वापस जाओ, go back to your seat. अपनी जगह पर वापस जाओ, go back to your seat. बाहर इस्तेमाल करते हैं शब्द आउट का, किसका यूज करते हैं? आउट। जैसे वो बाहर चला गया, ही वेंट आउट। किसी को बाहर जाने बोलना है, बोलना है तो कहते हैं गेट आउट, है ना। तो बाहर की बात होती है तो आउट वर्ड का यूज करते हैं। अभी या अभी अभी इस्तेमाल करते हैं जस्ट वर्ड का, किसका यूज करते हैं? जस्ट, मतलब जो तुरंत से हुई हो जो चीज, जस्ट वर्ड का यूज करेंगे। जैसे वह अभी अभी आया, ही जस्ट अराइव्ड। क्या यूज किया? ही जस्ट अराइव्ड, है ना। आगे बढ़ते हैं। टू इस्तेमाल करते हैं शब्द बहुत का, और ये अगेन एम्फेसाइज करने के लिए, मतलब किसी चीज पे जोर डालने के लिए यूज होता है। जैसे ये बहुत नरम है, इट इज टू सॉफ्ट। आपको कहना होता ये नरम है तो कहते इट इज सॉफ्ट, लेकिन आपको क्या कहना है कि अरे ये बहुत नरम है, मतलब आप नरम है वो चीज, इसके ऊपर बहुत जोर डालना चाह रहे हो। जैसे अगर कोई चीज मीठी है तो क्या कहेंगे कि अरे ये चीज मीठी है, इट इज स्वीट। नहीं, अगर बहुत मीठी है तो क्या कहेंगे? इट इज टू स्वीट, बहुत मीठा है यार, इट इज टू स्वीट। ऐसे यूज करते हैं, ऐसे बात करते हैं हम लोग, ठीक है। चलो, काफी इस्तेमाल करते हैं शब्द क्वाइट का, और ये किसी चीज को थोड़ा बढ़ा करके बताने के लिए यूज होता है और सेंस ऑफ सिक्योरिटी देने के लिए यूज होता है। जैसे ये काफी सुरक्षित है, it is quite safe, it is quite safe in a positive way आप इसको यूज कर सकते हैं। उचित इस्तेमाल करते हैं फेयरली का, जैसे वो उसके साथ उचित व्यवहार नहीं करता है, he doesn't teach him fairly. Fairly का मतलब ही होता है उचित। जैसे हम कहते हैं ना कि अरे this is not fair, this is not fair, तो नॉट फेयर लगा दिया मतलब ये अनुचित है, उचित नहीं है, है ना। तो इसका मतलब फेयरली का मतलब या फेयर का मतलब क्या होता है? उचित, नॉट लगाया तो नहीं है, है ना। तो कोई कहते हैं ना कि अरे ये उसने अच्छा नहीं किया, दिस इज नॉट फेयर, ये फेयर गेम नहीं था। जैसे मैचेस वगैरह कई बार होता है कि मैच में कुछ अगर होता है जो हमारे अकॉर्डिंग गलत है, सामने वाली टीम ने गलत कर रखा है या कुछ गलत फैसला हुआ है, तो कहते हैं ना कि अरे ये फेयर गेम तो नहीं था, ये फेयर प्ले तो नहीं था। मतलब जो चीज सही है उसके पक्ष में फैसला जो है वो नहीं है, मतलब उचित नहीं वाली बात जो है वो हम फेयर, फेयर वर्ड का यूज करते हैं, उचित है या नहीं है इसको डिसाइड करने के लिए। फिर है रोजाना इस्तेमाल करते हैं शब्द डेली का, जैसे वो रोजाना चलते हैं, दे वॉक डेली। तेज या जल्दी इस्तेमाल करते हैं शब्द फास्ट का, वह तेज दौड़ा, ही रैन फास्ट। ये गति को सूचित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। धीरे धीरे स्लोली, वह धीरे धीरे जा रहा है, ही इज गोइंग स्लोली। यहाँ पर भी उसके जाने से बात हो रही है तो स्पीड की ही बात हो रही है, तो वो पहला फास्ट था, ये स्लो है।
आसानी से इस्तेमाल करते हैं शब्द इजीली का, जैसे हमने इसे आसानी से किया, वी डिड इट इजीली. बुरी तरह से यानी कि बैडली, कोई चीज बहुत ही गंदे तरीके से, बुरी तरीके से हुई है तो बैडली हुई है, ठीक है। उन्होंने बुरी तरह बर्ताव किया, दे बिहेव्ड बैडली। चुपचाप इस्तेमाल करते हैं शब्द क्वाइटली का, जैसे उसने चुपचाप से कहा, शी सेड क्वाइटली या शी सेड सो क्वाइटली। फिर है अच्छा, जिसका मतलब होता है well, W E double L well, इसका एक मतलब कुआं भी होता है, ठीक है। जो कुआं होता है ना हमारा, चापाकल और कुआं, जो हैंडपंप होता है, वो तो हैंडपंप होता है, लेकिन एक चीज होती है कुआं भी होता है ना, जिससे पानी, वाटर, वाटर सोर्स है वो बेसिकली। तो डब्ल्यू ई डबल एल की हिंदी का हिंदी जो है वो कुआं भी होता है, और W E double double L जो है वो अच्छा के कुछ अच्छी चीज के लिए भी यूज होता है, जैसे वेल डन है ना, बहुत अच्छा किया तुमने, वेल डन है ना, शाबाशी देने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे वो पियानो बहुत अच्छा बजाता है, बजाती है, she plays the piano very well, मतलब बहुत अच्छा के लिए वेरी वेल हमने यूज किया, ठीक है। तो शाबाशी देने के लिए इस्तेमाल होता है और किसी चीज को अच्छा बताने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इन दोनों के अलावा वेल का मतलब जो है वो कुआं भी होता है। क्लियर हो गई बात? तो लीजिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर कुछ हमने इंपॉर्टेंट वर्ड्स को करा। ऐसे अंग्रेजी जब आप पढ़ने जाओ, बोलने जाओ, सीखने जाओ, लिखने जाओ, एज अ लैंग्वेज, इसमें बहुत सारे वर्ड्स हैं, बट uh, हम अपनी ज़िंदगी में uh, सारे वर्ड्स नहीं बोलते हैं, ये सच्चाई है, है ना। तो हमें वो सारे वर्ड्स पे ध्यान देना चाहिए, स्पेशली जब आप लर्न कर रहे हो, जब लर्निंग का प्रोसेस चल रहा है, जिससे आपका काम चले, आप कॉन्फिडेंट महसूस करो और आप अपने मुंह से अंग्रेजी बोलो, है ना। नहीं तो पता चला जिंदगी भर सीखते ही रह गए, बोला कभी नहीं, बोल नहीं पाए कभी, है ना। तो ऐसा नहीं करने का है, हमें सीखना है इंपॉर्टेंट चीजों को सीखना। देखो क्या सीखना है ये जानना जितना जरूरी है, क्या नहीं सीखना है वो जानना भी उतना ही जरूरी है, राइट। तो मैं क्लासेस लेकर के आती हूँ, आपको इसमें डाउट होना ही नहीं चाहिए कि क्या सीखना है क्या नहीं सीखना है। मैं जो क्लास करा रही हूँ कर लो बस, ठीक है। वो आपको पता चलता रहेगा आपके खुद के दिनचर्या में कि आपको कैसे इंप्रूवमेंट हो रही है। पंद्रह दिन फॉलो करो ना चैनल को। Sanreeti English Academy इतने सालों का भरोसा है, इतना पुराना चैनल है, इतने सालों से सिखा रही हूँ, तो पंद्रह दिन फॉलो करो ना, फिर देखो अंग्रेजी का स्तर आपका खुद ब खुद, मैं बोल रही हूँ ना पंद्रह दिन करो, मेरे बात से पंद्रह दिन करो, खुद ब खुद अगले दो महीने करने लगोगे, क्योंकि इंप्रूवमेंट आपको दिखने लगेगी, है ना। तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए अगले पंद्रह दिन फॉलो करने के लिए। और हमारी कोई भी कोर्स चाहे फ्री हो या पेड हो, वो अवेलेबल है हमारी ऐप Sanreeti English Academy पर, जहां पर आपको बेसिक से प्रो स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, इंग्लिश राइटिंग का कोर्स, ग्रामर का कोर्स, रीडिंग का कोर्स और ये ई बुक्स मिल जाती हैं। Sanreeti English Academy नाम है हमारी ऐप का और चैनल का, दोनों का भी। और इंस्टॉल कर लीजिएगा, कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके बात कर लीजिएगा, व्हाट्सएप मैसेज करके बात करिएगा, ठीक है। और फ्री पेड कोर्स दोनों अवेलेबल है, दोनों में से कोई भी आप कर सकते हैं इच्छा अनुसार। ई बुक्स हमारी इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं, आप यहाँ से भी ले सकते हैं। पीडीएफ वाली किताबें हैं तो डाउनलोड कर लेना।
व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर आपको मिल जाती हैं रोज की क्लासेस, अपडेट हो जाती हैं। कोई ऑफर वगैरह रहता है अगर कोर्स पर तो वो भी वहां पर अपडेट किया जाता है, सो that कि आप लाभ उठाने से वंचित ना हो। तो आप कर लीजिएगा व्हाट्सएप का चैनल ज्वाइन या टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन, दोनों में से जो भी आप यूज करते हो। इसके अलावा फेसबुक, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.